Warm welcome to everybody. This is your friend Rakesh Kumar from Bright Avishkar and welcome back in Bright Avishkar. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम what और WHICH के बारे में पढ़ेंगे और ये भी पता लगाएंगे कि किस किस जगह पे हम what का यूज करते हैं और किस किस जगह पे हम WHICH का यूज करते हैं। We will learn how to choose what and which according to condition and situation. इस वीडियो के अंदर हम what और WHICH के सही यूज को हम समझने वाले हैं और सीखने वाले हैं। So without delay let's get started. देखो दोस्तों, सबसे पहले आगे जाने से पहले हमें what का हिंदी अर्थ क्या होता है और WHICH का हिंदी अर्थ क्या होता है ये सभी हमें आने चाहिए। जिस तरीके से मैंने जब wh-family को शुरू किया था उसके अंदर मैंने आपको एक बात बताई थी कि wh-family के जितने भी वर्ड्स होते हैं, जितने भी मेंबर्स होते हैं, इन सभी के दो दो मतलब होते हैं। उसी तरीके से what के भी दो मतलब होते हैं, एक तो इसका मतलब होता है क्या और दूसरा इसका मतलब होता है जो। और उसके ही तरीके से WHICH के भी दो मतलब होते हैं, जैसे कौन सा या कौन कौन से। तो ये एक ही बात है, या इसका दूसरा जो अर्थ निकलता है जो कि सेंस में निकलता है। आज की इस वीडियो में हम सिर्फ what और WHICH कहां कहां पे यूज होते हैं और क्यों यूज होते हैं और किस किस जगह पे what का यूज होता है, किस बेस पे होता है और WHICH का यूज किस बेस पे हम करते हैं, उसको जानने वाले हैं। सबसे पहले अगर आपको मैं एक बात बता दूं कि what का यूज हम क्यों करते हैं। देखो what का यूज हम जनरल ओवरऑल के लिए यूज करते हैं। यहां पे जैसे जनरल में जब भी कभी बात करते हैं तो what का यूज करते हैं। अब जैसे एग्जांपल से आप समझो, एक एग्जांपल से आप समझो कि what colour do you like. यहां पे कलर कितने, बहुत सारे कलर हैं, सभी कलर की बात कर रहे हैं, यानी जनरल में हम सभी कलर की बात कर रहे हैं। सभी कलर्स जितने भी होते हैं, चाहे वो व्हाइट है, पिंक है, ब्लू है, स्काई कलर है, जितने भी कलर्स हैं उन सब की बात कर रहे हैं। उसमें से आपको कौन सा कलर पसंद लगता है, यानी यहाँ पे हम वाइड रेंज में यानी जनरल में हम बात कर रहे हैं। इसीलिए what का यूज हमेशा कब करते हैं, जब हम जनरल में बात करें, यानी सभी की बात करें तो उसका हम यूज करते हैं। इसको अगर आप सिंपल सी वे में समझो कि जब भी आपके पास कोई ऑप्शन ना हो, जब भी आपके पास कोई ऑप्शन नहीं हो, आपके पास बहुत ज्यादा क्वांटिटी हो या बहुत ज्यादा मात्रा में हो, तो उसमें से आपको कोई चूज करना हो तो आप किस तरीके से बोलोगे कि what colour do you like, आप कौन सा कलर पसंद करते हो, what colour do you like. तो वो बोलेगा I like green colour, I like red colour. तो इस तरीके से वो अपने बारे में बात करेगा। लेकिन जब हम WHICH का यूज करते हैं तो WHICH का यूज हम स्पेसिफिक चीज के लिए करते हैं या जो लिमिटेड चीज हो। जैसे सपोज करो कि अगर हम कलर की बात करते हैं और मेरे पास चार कलर है, मेरे पास कितने कलर हैं, चार कलर है, तो तब आप WHICH का यूज करोगे, क्योंकि आपके पास क्या है, ऑप्शन दिए हैं, क्योंकि आपके पास एक लिमिटेड है, क्योंकि आपके पास कुछ स्पेसिफिक कलर है, उनमें से आपको चुनना है। जब भी आप यहां पे स्पेसिफिक चीज की बात करें या लिमिटेड चीज की बात करें, जैसे आपके पास ऑप्शन है, दो ऑप्शन है, पांच ऑप्शन है, छह ऑप्शन है, जब भी आप लिमिटेड की बात करें या स्पेसिफिक ऑप्शंस की बात करें तब आप WHICH का यूज करते हैं। तब आप पूछोगे which colour do you like, आप कौन सा कलर पसंद करोगे या पसंद करते हो, तो आप बोलोगे रेड आर ब्लू। तो यहां पे आपके पास दो ऑप्शन है, रेड है, ब्लू है। तो यहां पे आप क्या करें, लिमिटेड आपके पास जब ऑप्शन हो, जब लिमिटेड आपके पास कोई चीज हो तो तब आप किसका यूज कर सकते हैं, WHICH का यूज कर सकते हैं। I hope you got the concept of what and which, कि कहां पे हम WHAT का यूज करते हैं और कहां पे हम WHICH का यूज करते हैं। कुछ एग्जांपल्स देखते हैं ताकि ये कंसेप्ट हमें सही तरीके से क्या आ जाए, समझ में आ जाए, so that we can easily use in our daily life, ताकि हम इसको अपनी डेली लाइफ के अंदर अच्छे तरीके से इसका यूज कर पाए। देखो इसके अंदर हम एग्जाम्पल लेने वाले हैं सोशल की, बिजनेस की, एकेडमिक की। हम तीनों एग्जाम्पल्स के ऊपर WHAT और WHICH के यूजेस को देखने वाले हैं और अपने इस कंसेप्ट को और मजबूत करने वाले हैं। देखो सबसे पहले हम एग्जाम्पल लेते हैं सोशल की। देखो what do you want to do in your life, do you want to do in your life, क्या आप अपनी जिंदगी में कुछ करना चाहते हैं क्या, तो क्या करना चाहते हैं, what do you want to do in your life. तो यहां पे आप जर्नल में बात करें कि अपनी जिंदगी में आप क्या करना चाहते हैं। लेकिन अगर आप WHICH का यूज करें तो देखो which game do you want to play, do you play games, या क्या आप गेम खेलें खेलते हो क्या, तो कौन सी खेल खेलते हो, which game do you want to play, chess और लूडो। तो यहां पे आपके पास चेस और लूडो क्या है, दो ऑप्शन है, स्पेसिफिक है, लिमिटेड है। तो जब भी आप लिमिटेड की बात करते हैं, स्पेसिफिक की बात करते हैं, जहां पे आपको पता है दो चीजों में से मुझे एक चीज सेलेक्ट करनी है, तो तब आपके पास जब भी ऑप्शन दिए हैं तो तब आप WHICH का यूज कर सकते हो। आप बोलोगे which game do you want to play, chess और लूडो, मैं बोलूंगा I like to play chess, I like to play ludo. तो इस तरीके से आप अपनी बात को रख सकते हो। What will you write, क्या आप लिखोगे। देखो यहाँ पे जर्नल में बात करें, हिंदी में लिखोगे या कुछ ऐसे लिखोगे, कोई पोयम लिखोगे, कोई एक्सप्लेनेशन लिखोगे, कोई लेटर लिखोगे। तो यहाँ पे हम जर्नल की मैं बात कर रहे हैं कि क्या आप लिखोगे क्या, what will you write, क्या लिखोगे आप, will you right क्या आप लिखोगे, तो क्या लिखोगे, जर्नल में बात कर रहे हैं तो आप बोलोगे what will you write sir. तो इस तरीके से आप बात करो। लेकिन जब आपके पास स्पेसिफिक कोई लिमिटेड बात की हो, जहां पे आपको ऑप्शन दिए हो, तो आप बोलोगे which movie do you want to see, आप कौन सी मूवी देखना चाहोगे या कौन सी मूवी देखना चाहते हो, बैटमैन और दिल बेचारा, तो आप बोलोगे I want to see Dil Bechara movie. क्या बोलोगे, I want to see Dil Bechara movie. तो यहां पे आपके पास क्या है, लिमिटेड है, स्पेसिफिक है, आपके पास ऑप्शन दिए हैं, और जब भी आपके पास ऑप्शन दिए होते हैं तब आप WHICH का यूज करते हो। उसके बाद अगर बिजनेस पे कुछ एग्जांपल्स देखें, जैसे what are our opinions या what are our options. Opinions हमारे क्या ख्याल आते हैं, लेकिन अगर ऑप्शंस की बात करें, जब भी किसी मीटिंग के अंदर बैठते हैं, डिस्कस करते हैं, तो ये कॉमन क्वेश्चन रहता है बिजनेसमैन का कि हमारे पास क्या ऑप्शंस हैं, what are our options. तो यहां पे हम जर्नल में बात करते हैं, लेकिन अगर आपको बोलना है कि आप कौन सी मीटिंग या कॉन्फ्रेंस को अटेंड करोगे, तब आप कहोगे which conference will you attend, will you attend conference, क्या आप कॉन्फ्रेंस को अटेंड करोगे, तो कौन सी या कौन कौन सी कॉन्फ्रेंस को अटेंड करोगे, तब आप कहोगे which conference will you attend, the one in New Delhi और जयपुर, या एक जो दिल्ली में है वो वाली या जयपुर वाली, तो आप बोलोगे I will attend the Jaipur conference या I will attend the Jaipur conference. इस तरीके से क्या करोगे, अपने ऑप्शंस के बारे में सही से बताओगे, उनमें से एक चूज करोगे कि मैं ये वाली मीटिंग को क्या करूंगा, अटेंड करूंगा। देखो WHAT एक बार फिर से बता रहा हूं, जब भी आप जर्नल में बात कर रहे हैं तब आप WHAT का यूज करते हैं, लेकिन जब भी आपके पास कोई ऑप्शन हो, स्पेसिफिक हो, लिमिटेड हो, तब आप किसका यूज करते हैं, WHICH का यूज करते हैं।
अब आपके पास एकेडमिक के बारे में भी बता देते हैं, जैसे what would you like to learn, आप क्या सीखना चाहते हो, what would you like to learn. तो यहाँ पे आप जर्नल में बात करते हो, वहाँ पे मैथमेटिक्स हो सकता है, वहाँ पे म्यूजिक हो सकता है, आर्ट हो सकता है, उसके बाद यहाँ पे, अ, दूसरी भी कोई जैसे सोशल साइंस होगी या कुछ और भी फील्ड ले सकते हो, इंजीनियरिंग ले सकते हो, बायोटेक्नोलॉजी ले सकते हो, एमबीबीएस ले सकते हो। तो इस तरीके से आप यहाँ पे जर्नल में बात करें। लेकिन जब भी आप स्पेसिफिक में बात करें, जहाँ पे पा-, जहाँ पे आपके पास ऑप्शन हो, तब आप वहाँ पे क्या यूज करोगे, WHICH का यूज करोगे। आप बोलोगे which class do you prefer, आप कौन सी क्लास को प्रेफर करते हो, प्राथमिकता देते हो, म्यूजिक और कंप्यूटर। मैं बोलूंगा I would like to give preference music class, मैं म्यूजिक क्लास को सबसे पहले प्राथमिकता देना पसंद करूंगा। तो इस तरीके से आप क्या करोगे, इसका यूज करोगे और उसके बाद कोई दो ऑप्शन में से एक ऑप्शन को क्या करोगे, आप सिलेक्ट करोगे। What subject do you like, आप कौन सा सब्जेक्ट पसंद करते हो, लाइक करते हो। तो यहाँ पे आपके पास जर्नल में बात करें, वो मैथमेटिक्स हो सकता है, English हो सकता है, हिंदी हो सकता है, उर्दू हो सकता है, उसके बाद साइंस हो सकती है, सोशल साइंस हो सकती है, इट्स अप टू यू, ये आप पे निर्भर करता है। लेकिन यहाँ पे हम जर्नल में बात करें, लेकिन अगर मैं आपको स्पेसिफिक दो सब्जेक्ट की बात करूं तो अब आप कहेंगे which subject do you like to study, आप कौन सा सब्जेक्ट पढ़ना पसंद करते हो, which subject do you like to study, English और उर्दू। आप बोलोगे sir I like to study English, क्या बोलोगे, I like to study English. तो इस तरीके से जब आप जर्नल की बात करें WHAT का यूज होता है, लेकिन जब आप स्पेसिफिक लिमिटेड, यानी जहां पे आपके पास स्पेसिफिक हो, वाइड ना हो, लिमिटेड हो, तो अब आप किसका यूज करोगे, WHICH का यूज करोगे। अब एक्सरसाइज आपके लिए है, ये सभी आप इस एक्सरसाइज को एक बार देख लें, उसके बाद आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं, अदरवाइज मैं दूसरी जो वीडियो अपलोड होगी उसके अंदर इसके आंसर दिए गए होंगे। अब आपको एक ये क्वेश्चन है, आप मुझे चैट बॉक्स के अंदर यानी कमेंट बॉक्स के अंदर आप जरूर बताएंगे। अभी लाइव क्लासेस चल रही है तो आप चैट बॉक्स के अंदर भी बता सकते हैं, लेकिन अगर जो लोग यूट्यूब पे इसको देख रहे हैं वीडियो को, वो कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर रखें। Which language do you like the most, आप कौन सी भाषा सबसे ज्यादा पसंद करते हो। Do you like the most का मतलब होता है सबसे ज्यादा पसंद। Which language do you like the most, Hindi और English. I will be waiting for your answer. आप मुझे बताएंगे कि आप कौन सी भाषा सबसे ज्यादा पसंद करते हो, हिंदी और English. And if you really like this video, please like, comment, subscribe, and if it is possible for you, please share with others and help others. I am doing my duty and it's your turn. Do your duty for yourself and learn every day something new for yourself so that you can groom your personality.